दोस्तों अगर आप वीडियो मिक्सिंग सीख कर नाम और पैसा कमाना चाहते हैं तो फिर ये चैनल आपके लिए ही है नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का हमारी यूटीब चैनल प्ले एडिट शेलूशन में इस चैनल पर मिलता है आपको शेलूशन के साथ साथ विश्वास भी तो आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ दोस्तों आपको वीडियो मिक्सिंग से संबंदित कोई भी प्राबलम हो वो प्राबलम हाड़वेर से संबंदित हो या फिर सॉफ्टर से संबंदित आप मुझे वाटसप या कॉल करिए और सेलूशन लिजिए बिल्कुल फ्री दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए 2022 का बिल्कुल नया सॉंग लेकर काया हूँ और सॉंग का नाम क्या है ये मुझे बताने की जरूत नहीं है थमलन के उपर भी लिखा हुआ दोस्तों कि आज आपको जो सॉंग प्रजेक्ट मिलने वाला है उसका नाम क्या है चलिए आ एट हो एडियस सेवन हो एडियस नाइन हो या फिर आपके पास एडियस टेन हो आप इन चारों में से किसी भी वर्दन पर चला सकते हैं उसके साथ साथ मैं आगे आप लोगों को ये भी बता दूं कि अगर आप बिदाउट डॉंगल इडियस यूज करते हैं तो भी आप इ पर आज तक आपका कोई भी प्रोजेक्ट मेरे डियस पर नहीं चला तो फिर मैं उनको पूशता हूं कि सर क्या आप डॉंगल यूज कर रहे हैं क्या तो फिर और उदर से रिपलाई देते हैं कि सर बिलकुल मैं डॉंगल ही यूज करता हूं और आपका प्रोजेक्ट कोई मैं चला नहीं पाता हो सकी कि वह बंदू इस वीडियो को देख रहे हूं बता दो दोस्तों कि कभी भी जब आप डॉंगल चला रहे हैं तो आपको इसका एक्स्टेंशन एक जो प्रोजेक्ट फाइल है उसकी कॉपी करके और एक दूसरी प्रोजेक्ट त्यार कर लेनी है और त्यार करके उसका एक्स्टेंशन चेंज कर लेना है यानि की डॉट इजट पी से डॉट एमस्जी कर लेंगे उसके बाद आप किसी भी डॉंगल पर उसे चला सकते हैं कैसे चलाना है वह भी मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा थोड़ा सा संचिप्ट में क्योंकि बहु भी दूँगा तो complete वीडियो को पूरा देखिएगा जल्दी बाजी में वीडियो देख करके अगर पासवर्ड आप पूरा नहीं निकालते हैं और बार बार अगर आप वाट्सप पर आकर कि कमेंट करते हैं कि सर मुझे पासवर्ड दीजिए पासवर्ड दीजिए तो मेरे complete पासवर्ड मिलेगी यह आपको note करना है note करके आप उसे extract कर लेंगे चलिए आगे बढ़ते हैं और चलते हैं अपने desktop पे मैंने इस project को पहले से here आपको इस पर क्लिक करना है एक याद आ गया जब भी आप इसे करेंगे तो आपको एक सौफ्टर की जरूत पड़ेगी जिसका की नाम है विंडरार यह आपको गूगल पे फ्री में मिल जाएगा और विंडरार का आपका हमेशा latest version ही होना चाहिए अगर आप पुराना वि तोटल दस डिजिट इसका जो password है वो मैं यहां पर फील करता हूं मैंने तुटल दस डिजिट यहां पर फील कर दी हैं दोस्तों और मैं यहां पर कर देता हूं OK ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे यह message दे रहा है कि आपका अलड़ी फाइल डेक्स्टोप पर पड़ा हुआ है जैसा कि आप यहाँ पर यह फोल्टर देख रहे होंगे तो हम क्या करेंगे यहाँ पर इसको yes to all कर देंगे कोई दिक्कत नहीं से replace कर तर आ गही है जिए फाइल का मुटा करके किनारे रख देंगे और इस फॉल्टर को ओपन करके हम आपको चेक करवा देंगे फॉल्टर को ओपन करने से पहले दोस्तों जो इसका पहला password हो मैं आप लोगों को नोट करवाता चलूं जो इसका पहला password हो है 47 मैं दुबारा पूरा complete आपके इडियस में चालू हो जाएगा और ऊपर एक फोल्टर बना हुआ है डेटा के नाम से इसके अंदर complete इसका डेटा फाइल है तो यहां पर यह पड़ा हुआ है चलिए ठीक है close कर देते हैं दोस्तों फोल्टर को और उसके बाद हम अपने इडियस को start करते हैं और यह इडियस 10 है मैं आप लोगों को बताता चलू कि आप इडियस 7, इडियस 8, इडियस 9 या फिर इडियस 10 चारों में चला सकते हैं अगर आप अभी भी इडियस 5 या फिर इडियस 6 यूज़ कर रहे हैं तो इस प्रजेक्ट को डाउनलूड मत करिएगा अब इसे यूज नहीं कर पाएंगे चलिए आगे बढ़ते हैं डिजाइन चेक करते हैं उससे पहले जो इसका दूसरा पासवर्ड है वो मैं आप लोगों को नूट करवाता चलूँ इसका जो दूसरा पासवर्ड है दूस्तों वो है 49 मैं दुबारा फिर रिपीड कर देता हूं कि जो इसका दूसरा पासवर्ड है वो है 49 चलिए ओपन प्रोजेक्ट पे हम इहाँ पे किलिक करते हैं उपन प्रोजेक्ट पे किलिक करने के बाद हम चले आते हैं अपने डेक्स्टोप पह क्योंकि मैंने फाइल को डेक्स्टोप पे ही जियुक्त करवाया था ये वो फ् жел사 wanna है इंदर आप देख पा रहे होंगे कि complete पूरा का पूरा data missing है अब भी अगर नए user है ideas के तो हो सके कि आप भी इस project को जब अपनी ideas में चालू करें या फिर और किसी का project आप चालू करते हूं तो इस तरीके से आपको timeline पर दिखाई देता होगा zebra line और उपर देखते होंगे आपको display पर यहां पर की preview दिखाई देती है हो सके कि आपको इसी तरीके का कुछ interface दिखाई देता होगा तो आप जाकर हो जाते हैं परिशान की सरी यह से कैसे restore करेंगे यह क्या है हो सके कि इसने project ही हमें गलत पकड़ा दी या फिर मतलब कुल मिला जुला करके आप confuse हो जाते हैं यह पार फिर रिपीट कर दे रहा हूं कि जो इसका तीसरा password है वह 84 करना क्या है दोस्तों कि यहां पर आप देख पार होंगे यहां पर नीचे जो missing file है तोटल 30 missing file है यहां पर शो कर रहा है जस्त हमें इसी के उपर double click करना है double click करने के बाद हमें इस तरीके का एक dialogue box सामने दिख 完全 की हता देना है अगे किसी वी एक file पर हमें क Likewise करना वेक किसी फाइल ने कीदों करने के बाद आप को यहां पर एक एरई अगर यहां दिखाए देता है तो आप इसे arrow पर click करेंगे arrow पर click करने के बाद आपको यहाँ पर दूसरे नंबर पर दिखाई देगा select relink folder ध्यान से पढ़िएगा select relink folder इसके उपर आपको click करना है click करने के बाद आपको एक browse का option दिखाई देगा यहाँ पर यह पूछेगा कि आप इस clip को restore कराना चाहते हैं वो computer के किस ज जलूँगा सीध अपने desktop पे यह हमने desktop क्लिक कर लिया desktop पे जाने के बाद हमारा यहां पर फोल्टर बड़ा हुआ है फोल्टर के अंदर हम चले जाएंगे और हमारा डेटा वाला जो फोल्टर है हम इस डेटा वाले फोल्टर का लोकेशन दे करके यानि कि इसको हो चुकी है चलिए थोड़ा साम इसे उपर बढ़ाते हुए audio की कर दोते हैं यहां पर mute और हम स्टार्टों सब्सक्राइबन चेकर रहे आपको पसंद आएगा या पिर नहीं को चेक करवाने के साथ साथ मैं आपको इसका चौठा पासवर्ड भी नोड़ करवाता चलू जो इसका 4 पासवर्ड है दोस्तों वहbey 98 मैं दूबारह फिर रिपीट कर दे रहा हूं कि जो इसका 4 पासवर्ड है वह नाइन एट डिजाइन वाकई में बहुत ही खुबसूरत है दोस्तों और बिलकुल फ्री सॉंग प्रोजेक्ट है इसे आप डाउनलोड करिए यूज करिए अपने वाटसब ग्रूप में इस वीडियो के लिंक को शेयर करिए और अपने जितने भी वाटसब ग्रूप में आप पॉस कर देते हैं पॉस करने के बाद हम इसे कर देते हैं मिनिमाइज मिनिमाइज करने के बाद हम चले जाते हैं डेक्स्टॉप पे डेक्स्टॉप पे जाने के बाद दोस्तों यह हमारा वो जिप फाइल है जो आप डाउनलोड करेंगे रैट किलिक करके हम चले जाते हैं और properties के अंदर जाने के बाद आप देख पा रहे होंगे दोस्तों कि तक्रीबन 500 MB data खर्च करना पड़ेगा आपको इसे डाउनलूड करने के लिए डाउनलूड करने के बाद दोस्तों इससे आप एस्टेक्ट करेंगे तो तक्रीबन मान के चलें 600 MB data इसके अंदर से बाहर आएगा तो उम्मीद करता हूं कि यह restore कराने का जो तरीका है वो आपके समझ में आ गया होगा अब एक छोड़ी से चीज आप लोगों को और बतानी है दोस्तों कि जो इसमें footage यूज किये गए हैं वो किस तरीके से आपको cutting करना है तो चले जाते हैं आपको डी ड्राइब में एक फोल्टर द्यार कर लेना है सेम स्पेलिंग से और वहां पर बनाने के बाद आपको पांच बॉय के footage साथ कपल के footage और साथ गर्ल के footage आपको लेने हैं 25 सेकंड में आपको रेंडर करना है दोस्तों ह 264 में अक्सर क्या होता है न लोगों को सब्सक्राइब रहती है और password निकालने के बाद लोग फटाफट वीडियो को स्कीप करके खतम कर देते हैं और उसके बाद बार बार जाकर करें कि सर फुटेज नहीं रिस्टोर हो रही है क्लिप नहीं रिस्टोर है सर हेल्प मी सर हेल्प मी तो आप complete पूरी वीडियो देख पांचवाँ और अंतिम password क्या है पांचवाँ और अंतिम password बताने से पहले दोस्तों बार बार एक चीज आप लोगों के द्वारा और भी मुझे देखने को मिला है कि आप लोग हर बार अपना नंबर वाटसब भीज़ते हैं और कहते हैं इस नंबर को अपने वाटसब गू देता हूं जैसे माली यह एक वीडियो है हमारा इस पर आपने क्लिक किया क्लिक करने के बाद आप चले गए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यानि की सी मोर पर आप क्लिक करेंगे यहां पर देखेंगे दोस्तों कि वाटसब गुरूप का लिंक आपको शो कर रहा होग आपके कंप्यूटर पर ही दोस्तों आपको वाटसब गुरूप का जुड़ने का ऑफशन आ जाएगा जोईन चैट पर क्लिक करेंगे और आप खुदी भी जुड़ सकते हैं पर इस बात का ध्यान रखना है दोस्तों कि आपके सिस्टम में वाटसब इंस्टॉल होना चाहि आगे बढ़ते हैं दोस्तों और इसे लगे हाथ आपको इसका पांचवा और अंतिम पासवर्ड नोट करवाते हैं आप नोट कर लिजिए जो इसका पांचवा और अंतिम पासवर्ड है वो है 91 मैं दुबारे फिर रिपीड कर देता हूं ताकि आप दियान से सुन लें जो किसी तरीकी का अगर कोई मदद आपको चाहिए तो आप मुझे वाट्स अप या कॉल कर सकते हैं मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ या फिर किसे नए प्रोजेक्ट के साथ तब तक के लिए आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार जहीं दोस्तुं